हेलो बच्चों, आज आप पढ़ोगे NCERT English marigold book से यूनिट थ्री की Poem-My Shadow. सो इस पोएम में बच्चे की परछाई के बारे में है ये जो पोएम है, जो हमेशा उसके साथ घूमती रहती है, उसकी परछाई उससे मिलती जुलती है और ये ठीक वही करती है जो बच्चा करता है। कभी-कभी परछाई बहुत बड़ी हो जाती है और कभी-कभी बहुत छोटी हो जाती है। एक सुबह जब बच्चा सूरज निकलने से पहले उठ जाता है, वो फूलों पर ओस की बूंदें देखता है, लेकिन अपनी परछाई नहीं देख पाता। अब बच्चा सोचता है कि उसकी परछाई अभी तक शायद उसके बिस्तर में ही सो रही है। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। Read and enjoy. I have a little shadow that goes in and out with me, and what can be the use of him in more than I can see. He is very, very like me from the heels up to the head, and I see him jump before me when I jump into my bed. मेरी एक नन्ही सी परछाई है जो मेरे साथ अंदर बाहर आती जाती है। उसका उपयोग क्या है, यूज क्या है उसका, ये मैं नहीं समझ पाता। मैं तो बस उसे देखता हूँ, वो सिर से पैर तक बिल्कुल मेरी तरह दिखती है। जब मैं सोने के लिए बिस्तर पर जाता हूँ तो अपने से पहले उसे उस बिस्तर पर छलांग लगाता देखता हूँ। The funniest thing about him is the way he likes to grow, not at all like proper children, which is always very slow. For the sometimes shoots up taller like an Indian rubber ball, and he sometimes gets so little that there's none of him at all. उसके बारे में सबसे मज़ेदार बात उसके बढ़ने का तरीका है। वो जो भी नॉर्मल बच्चों की तरह धीरे-धीरे बड़ा नहीं होता, बल्कि जो भारतीय इंडियन रबर बॉल है ना, रबर की जो गेंद होती है, उसकी तरह उछलकर अचानक बड़ी हो जाती है और कभी-कभी तो इतनी छोटी हो जाती है कि दिखाई ही नहीं पड़ती जो मेरी शैडो है। One morning very early before the sun I was up. I rose and found the shining dew on every buttercup, but my lazy little shadow, like an errant sleepy head, had stayed at home behind me and was fast asleep in bed.
एक सुबह मैं सूरज निकलने से पहले उठ गया और मैंने हर पीले फूल पर चमकदार ओस की बूंदें देखी। बटरकप, बटरकप मीन्स होता है a type of yellow flower, एक तरह का पीला फूल। तो मैंने पीले फूल पर चमकदार ओस की बूंदें देखी, लेकिन मेरी छोटी सी आलसी जो परछाई वो बुरे सोने वाले की तरह, जैसे बुरे लोग बहुत देर तक सोते रहते हैं ना, उनकी तरह मेरे पीछे घर पर ही बिस्तर में अभी भी गहरी नींद में सो रही थी। ओके बच्चों, अब हम इसके न्यू वर्ड्स कंप्लीट करते हैं। इंडिया रबर बॉल, इसका मीन्स है a ball that can bounce very high, एक ऐसी गेंद जो कि बहुत ऊंची उछल जाती है, बाउंस करती है। बटरकप, बटरकप मीन्स मैंने आपको बताया a yellow flower, a type of yellow flower, एक तरह का पीला फूल। अरेंट, एरेंट मीन्स होता है बैड। ओके, बैड मीन्स बुरा या फिर खराब। Question answer, who do you think your shadow looks like? आपकी नज़र में आपकी परछाई किससे मिलती जुलती है? तो आपको आंसर करना है I think my shadow looks like me. Second question, why do you think your shadow jumps into bed before you can? आपके विचार में आपकी परछाई आपसे पहले बिस्तर में क्यों कूद जाती है? तो आपको आंसर करना है when I go very close to my bed, my shadow falls on the bed before I can go into it. Third question, what time of the day do you think it is when your shadow is the tallest? Why? तो आपको यहाँ पे करना है आंसर आई थिंक, मैं सोचता हूँ कि जो मेरी शैडो है is the tallest in the morning. Okay, next question, read the lines from the poem and answer the following. ये जो लाइंस हैं इस पोएम की, इनको पढ़ो और फिर उनके आंसर दो। तो लाइंस क्या हैं? He is very very like me from the heels up to the head. तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है who does he refers to. तो आंसर आपको करना है ही refers, मतलब जो ही दे रखा है ना एच ई, ये किसको रेफर करता है? तो he refers to the shadow, shadow के लिए जो आपकी परछाई है। सेकंड है who does me refer to, और इसमें सेकंड क्वेश्चन में मी किसको रेफर करता है, किससे संबंधित है? तो इसमें me, me refers to child, okay, child the speaker in the poem. Third, why are he and me alike? अब ही और मी एक जैसे क्यों है? तो आपको आंसर करना है इसका, he and me are alike because he is the shadow of me. So we have completed this poem with question answer. If you like this video, share, subscribe, comment and don't forget to press bell icon. Thank you.